हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान रुचि में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त अंजू राजपूत और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं रक्षाबंधन के वीडियो। हम आपको रक्षाबंधन का पूरा व्लॉग दिखाएंगे कि हमारे यहाँ रक्षाबंधन किस तरह से मनाया जाता है, हम लोग रक्षाबंधन पे क्या-क्या करते हैं। तो देखिए हमारी ननद आ चुकी हैं। ये हमारी ननद हैं जो कि सुबह ग्यारह बजे आ गई हैं। हमारी तीन ननदें और हैं जो कि अभी नहीं आई हैं। उनका फ़ोन आया है कि वो शाम तक आ जाएंगी, उनको आने में टाइम लगेगा, तो वो अभी नहीं आई हैं। तो हाँ, ये आई हैं तो अभी भैया को राखी बांध रही हैं। ये हस्बैंड हैं हमारे, वो अपने भैया को राखी बांध रही हैं। राखी बांध लेंगी तो हम इनको खाना पीना खिलाएंगे, नाश्ता पानी करवाएंगे और उसके बाद हम अपनी तैयारी भी करेंगे, क्योंकि हमें भी मायके जाना है भैया के लिए राखी लेकर। ये हमारे नंदोई हैं, दोनों लोग साथ में आए हैं। इनका बेटा और बेटी भी आई हुई हैं, तो वो बच्चों के साथ खेल रहे हैं। अभी हम बच्चों से भी मिलवाएंगे आपको, तो आप लोग हमारे साथ बने रहिए। ये हमारी ननद की बेटी हैं जो आई हुई हैं अपने मम्मी पापा के साथ, तो ये हमारे बेटे को भी राखी बांधेंगे। ये देखिए हमारे आयुष्मान बैठे हुए हैं, राखी बंधवा रहे हैं बुआ से, और बुआ से बंधवाने के बाद ये दीदी से भी राखी बंधवा रहे हैं। तो ये बुआ की बिटिया है, वो बांध रही हैं राखी। बच्चों का ये त्यौहार बहुत अच्छा लगता है, बच्चे बड़े सभी बहुत खुश होते हैं। भाई बहन का बहुत ही अच्छा पवित्र पावन त्यौहार होता है रक्षाबंधन, जिसका हम एक साल तक बड़ी बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। और जब रक्षाबंधन आता है तो हम बड़े प्यार से रक्षाबंधन का त्यौहार मनाते हैं। रक्षाबंधन में मायके जाने का अलग ही जोश रहता है, बहुत आनंद आता है। तो देखिए ये हमारी बिटिया हैं, वो भी राखी बांध रही हैं, बुआ के बेटे हैं और ये हमारे आयुष्मान हैं, तो इनको हमारी छोटी बिटिया राखी बांध रही हैं। दोनों भैया बैठे हुए हैं सर पे टावल रखकर। तो देखिए आप लोग कितना अच्छा लग रहा है, दोनों बच्चे बैठे हुए हैं चेयर पे एक साथ और राखी बंधवा रहे हैं। हमारे यहाँ ऐसे ही त्यौहार मनाते हैं, रक्षाबंधन का त्यौहार हम लोग ऐसे ही मनाते हैं। टीका करते हैं, मिठाई खिलाते हैं, राखी बांधते हैं और आरती भी उतारी जाती है भाई की। उसके बाद भाई बहन के पैर छूकर अपना फ़र्ज़ निभाते हैं और बहन भाई को आशीर्वाद देती हैं। तो देखिए बच्चे कितना मस्ती कर रहे हैं। पहले तो ये पैर छूने को तैयार ही नहीं हो रहे थे। आयुष्मान हमारे कह रहे थे हम पैर नहीं छुएंगे, लेकिन डांटने के बाद इन्होंने पैर वैर छुए हैं। तो ये बड़ी बिटिया है, तो ये देखिए बड़ी बिटिया के भी पैर छू लिए हैं। और अब हमारी तैयारी चल रही है फ्रेंड्स। देखिए ननंद हमारी आई थी तो थोड़ा सा थकी हुई लग रही थी, तो लेट गई हैं, आराम कर रही हैं।
और हम लोग की तैयारी चल रही है, हम तैयार हो रहे हैं अपने मायके जाने के लिए। तो हमारे साथ बच्चे भी जा रहे हैं नानी नाना के घर। तो देखिए बच्चों की तैयारी चल रही है। हम पूरी तरह से तैयार हो गए हैं। बिटिया अभी तैयार नहीं हुई हैं तो वो अपनी तैयारी कर रही हैं, नेल पॉलिश लगा रही हैं और ये बड़ी बिटिया अपने शूज़ साफ़ कर रही हैं। तो हम सब लोग तैयार हो रहे हैं। सुबह से जल्दी जल्दी काम सारे निपटा लिए हैं। ग्यारह बजे हमारा पूरा काम हो गया था और ये एक बज रहा है। ये नंदोई हमारे हैं, छोटे बेटे को अपने जूता पहना रहे हैं, देखिए। तो ये भी जाने की तैयारी में है, इनको अभी कहीं और भी जाना है, बोल रहे थे हमारी सिस्टर आने वाली हैं। तो देखिए हम अपने मायके आ चुके हैं और भैया को हम टीका करने जा रहे हैं। हमारी बहनें सारी आ चुकी हैं पहले से, दोनों बहनें हमारी आ गई हैं, बुआ जी भी हमारी आ गई हैं। हमको आने में काफ़ी देर हो गई है, सबसे लेट हम पहुँचे हैं। तो हम हर बार हमको जल्दी रहती थी, हम जल्दी आते थे, इस बार हमको थोड़ा टाइम लग गया है। तो देखिए भैया से बहुत दिनों बाद मिल रहे हैं तो बहुत अच्छी अच्छी बातें हम लोग कर रहे हैं, बहुत हंसी आ रही है। तो हम देखिए टीका लगाने जा रहे हैं और भैया कुछ मजाक की बात कर रहे हैं तो हम लोग हंस रहे हैं, हमको बहुत ज़्यादा हंसी आ रही है। काफ़ी दिनों के बाद हम लोगों ने आज इतनी मस्ती की है तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो भैया का आज मूड है हंसाने का, तो आज भैया हम लोगों को बहुत हंसाए हैं। जब से हम गए हैं हंसाए जा रहे हैं। तो देखिए हम टीका कर रहे हैं, टीका के टाइम पर भी भैया हमको हंसा ही रहे हैं और हमें बहुत हंसी आ रही है। हमारे साथ साथ हमारी बहनें भी हंस रही हैं, मम्मी भी बगल में बैठी हुई हैं, वो भी बहुत हंस रही हैं। तो देखिए हमारा टीका हो रहा है। टीका करते समय मुझे बहुत हंसी आ रही है। भैया की बातें याद कर कर के हंस रहे हैं हम। जो भैया हमको, जो भैया हमसे बातें किए हैं, मजाक कर रहे थे, हंसा रहे थे, तो हमें याद आ रही है वही बात और हम वही बात सोच सोच के हंस भी रहे हैं, राखी भी बांध रहे हैं। तो देखिए बहुत आनंद आया इस राखी पर। भैया को अभी ससुराल भी जाना है। भाभी कल चली गई थी, भाभी के मायके में पूजा थी, रुद्राभिषेक की पूजा थी, तो भाभी एक दिन पहले चली गई थी। अभी भैया को भी जाना है ससुराल। भैया हम लोगों का इंतज़ार कर रहे थे, घर ही पर थे। अब हम लोग आ चुके हैं, भैया का इंतज़ार भी ख़त्म हुआ है। अब भैया अपनी तैयारी करेंगे और उसके बाद जाएंगे भाभी से मिलने, क्योंकि भाभी भी वहाँ इंतज़ार कर रही हैं भैया का, तो इनको अभी जाना है। तो देखिए हमने राखी बांध दी है भैया को, टीका लगा दिया है।
तो हम एक राखी और बांधेंगे। हमने एक राखी बांधी है, हम दूसरी राखी भी भैया के लिए लाए हैं, तो हम ये भी भैया को बांध देंगे। ये भैया हमारे हमसे छोटे हैं और Raksha Bandhan में हम लोगों का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार करते रहते हैं। जब तक हम लोग नहीं आते हैं, राखी नहीं बांध लेते हैं, तब तक भैया हमारे कहीं नहीं जाते, घर ही पर रहते हैं, हमारा इंतज़ार करते रहते हैं। और जब हम आ आ जाते हैं, राखी बांध देते हैं, उसके बाद ही भैया कहीं जाते हैं। अगर इनको कोई दूसरा काम भी होता है, कहीं जाना होता है तो ये नहीं जाते हैं। जब तक हम लोग आ कर के इनको टीका नहीं कर देते तब तक ये कहीं नहीं जाते हैं, घर ही पे रहते हैं। अब इनका टीका हो चुका है, हम लोगों ने टीका कर दिया है। अब इनकी तैयारी होगी और ये ससुराल जाएंगे भाभी के पास। तो देखिए हम लोगों ने टीका कर दिया है और आगे हम अपने बहन बहनोई से भी मिलाएंगे। देखिए देखिए हमारे बहनोई हैं, तो इनका भी मजाक का मूड हो रहा है आज। हम सब लोगों ने बहुत मस्ती की है। और देखिए मम्मी हमारी गई थी मामा के राखी बांधने, तो मामा ने इनको क्या दिया है हम आपको दिखाते हैं। तो देखिए नाना जी ने हमारे दिया है मम्मी को Raksha Bandhan पे उड़द दिए हैं। ये देखिए मम्मी लेकर आई हैं और दो लीटर के करीब सरसों का तेल लाई हैं मम्मी वहाँ से, और खेत की ताज़ी ताज़ी लौकी दिए हैं नाना। तो देखिए हमारे नाना गांव में रहते हैं और खेती भी है हमारे नाना के पास, तो सब कुछ घर ही में होता है। खेतों में ही सरसों रह होते हैं, उड़द भी घर ही पे लगाते हैं, तो सब कुछ हमारी मम्मी को दिया है। और हम सब लोग बैठे हुए हैं बहनों के साथ, तो हम लोग टिक्की बतासे खा रहे हैं। बड़ा आनंद आया फ्रेंड्स, thank you.